तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि हनुमान चालीसा जो है, एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है हमारी लाइफ में। शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने हनुमान चालीसा के बारे में ना सुना हो। तो हनुमान चालीसा जो है बहुत पावरफुल है। हनुमान जी की जो एनर्जी है बहुत पावरफुल है, स्पेशली अभी कलयुग में। तो हनुमान चालीसा का क्या इफ़ेक्ट आप पर आता है और कहीं ना कहीं कैसी एनर्जी हनुमान चालीसा से हमें मिलती है, इस बारे में हम बात करेंगे। जो लोग हनुमान चालीसा के 11 एक साथ पाठ का, यानी कि 11 पाठ एक दिन में करने का, 11 बार हनुमान चालीसा का पठन, यानी कि पढ़ने से हनुमान चालीसा को जिस हिसाब की एनर्जी मिलती है, आज हम उसके बारे में ही मेनली बात करेंगे। और कैसा ऑरा होता है स्पेशली हनुमान जी के डिवोटीज का, इसके बारे में हम बात करेंगे। शुरू करते हैं ये वीडियो। Jai mata di आप सभी को। मेरा नाम है Udit and you are watching Maa Adishakti meditation kendra और मेरे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। नाउ देखो, बहुत सारी चीजें हैं समझने को। जैसे कि ना हनुमान जी जो है उनके एनर्जी का जो नेचर है काफी डिफरेंट है as compared to other energies, बहुत बहुत डिफरेंट है और काफी प्योर एनर्जी होती है। मैं समझाता हूँ। हनुमान जी की एनर्जी जनरली आपको सतरंगी यानी कि ऑरेंज कलर की दिखती है। कभी कभार हनुमान जी की एनर्जी आपको गोल्डन या येलो एनर्जी में भी दिख सकती है। नाउ हनुमान जी की एनर्जी का ना एक स्वभाव है जिसको आपको समझना होगा। जैसे कि जो लोग भी हनुमान जी की भक्ति करते हैं या जिन पर भी हनुमान जी की कृपा होती है, वो लोग ना अपने इष्ट को, उनका जो कनेक्शन है अपने इष्ट से बहुत स्ट्रांग होता है। अब जिनके इष्ट स्वयं मतलब खुद ही हनुमान जी है, वो तो ऑब्वियसली हनुमान जी की भक्ति करेंगे, लेकिन किसी के इष्ट अगर हनुमान जी नहीं कोई और है, अगर उसको भी हनुमान जी की प्राप्ति हो तो उससे अपने इष्ट के बारे में पता लग जाता है। या फिर जिनको अपना इष्ट नहीं पता है, अगर वो हनुमान जी की भक्ति करते हैं तो उनका, उनको जो है उनका अपना इष्ट भगवान कौन है वो पता लग जाता है। अभी मैं समझाऊँगा इसके पीछे का क्या रीजन है, साथ ही में हनुमान जी की एनर्जी कैसे आएगी, कैसा होगा, इस बारे में भी मैं बात करता हूं आपसे। नाउ देखो, मैं आपको समझा रहा हूं। हनुमान जी जो है उनके एनर्जी का स्वभाव उनके ही जैसा है, और हनुमान जी का स्वभाव क्या है, अपने इष्ट की भक्ति करना। हनुमान जी मोस्टली टाइम पर, या फिर मैं कहूं पूरा ही समय अपने इष्ट का मन ही मन में स्मरण करते हैं, उनका जाप करते हैं। यानी कि हनुमान जी, अगर मैं बोलूं तो हनुमान जी बल तो देते हैं, भय पर जीत भी देते हैं, लेकिन एक और बहुत खास चीज है जो हनुमान जी आपको देते हैं, वो है भक्ति। हनुमान जी खुद एक बहुत बड़े भक्त हैं और हनुमान जी भी आप ही लोगों को भक्ति प्रदान करते हैं। एंड हनुमान जी की भक्ति प्रदान करी हुई इतनी ज्यादा स्ट्रांग होती है कि आप कभी भी अपने इष्ट से, अपने भगवान से, अपने मॉम से, अपने माँ से या बाबा से, जो भी आपकी इष्ट है, उनसे आप कभी अलग नहीं हो सकते।
क्योंकि हनुमान जी भी ऐसे ही हैं। वो कहीं ना कहीं आपको उनसे जोड़े रखते हैं। कहीं ना कहीं आपका हाथ आपके इष्ट के हाथ तक पहुँचाने के लिए हनुमान जी का बहुत मेजर रोल होता है। और कहीं ना कहीं मेरी लाइफ की स्टोरी में हनुमान जी ने भी बहुत ज़्यादा मेरा साथ दिया है। जैसे कि मैंने भक्ति की थी शिव जी की सबसे पहले, प्राप्ति मुझे हनुमान जी की हुई थी एंड हनुमान जी ने मेरा हाथ जाके माँ वैष्णो के पास थमा दिया था, यानी कि माँ दुर्गा को थमा दिया था। नाउ ऐसा हनुमान जी ने किया था और कहीं ना कहीं उस वक्त मुझे नहीं पता था कि मेरी इष्ट कौन है और वो कैसी है, लेकिन हनुमान जी मुझे उन तक लेकर गए। हनुमान जी ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे लेके गए, कहीं ना कहीं मुझे गाइड किया और हनुमान जी के ही वजह से मुझे सबसे पहले स्वप्न दर्शन मेरे इष्ट के हुए थे। तो जिन लोगों को भी अपने इष्ट की प्राप्ति नहीं होती है और वो हनुमान जी को बुलाते हैं तो हनुमान जी उनका उनके इष्ट से कनेक्शन बनाने में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं और बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं। अब बात करते हैं अगर हनुमान जी की एनर्जी, यानी कि हनुमान जी के 11 पार्ट से सबसे पहले तो ये होगा कि आप कहीं ना कहीं हनुमान जी तक पहुँच पाएँगे और हनुमान जी आपको ले जा पाएँगे आपकी इष्ट तक। जब भी हम हनुमान चालीसा पढ़ते हैं तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एनर्जी आपके सर के ऊपर गिरती है। कहीं तो एक इलेक्ट्रिसिटी जैसे इतना मोटा इलेक्ट्रिसिटी का एक राउंड बन जाता है, सिलेंड्रिकल शेप का एक तार आ जाती है आपके सर के ऊपर, एकदम से ज़ोर से गिरती है और जितना आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर पाए वो उतना करती है और जो रेस्ट ऑफ़ द एनर्जी होती है वो आसपास गिर जाती है। इसलिए मैं जनरली सजेस्ट करता हूं कि जब भी आप कुछ भी करें, यानी कि आप मंत्र मेडिटेशन कर रहे हैं या चालीसा पढ़ रहे हैं, कोई स्तोत्र कोई बुक पढ़ रहे हैं, keep a glass of water with yourself and after that आप उसे ड्रिंक कर लीजिए। द रीजन बीइंग is कि जो एक्स्ट्रा एनर्जी आसपास गिरेगी, all those extra energy right वो जाएगी उस पर्टिकुलर ग्लास में, उस पर्टिकुलर वाटर में जो आपने रखा है। एनीथिंग ग्लास में आप रखिए, उसको कोई बाउल में रखिए, कहीं पर भी रखिए, वो सारी एक्स्ट्रा एनर्जी पहुँच जाएगी उसके अंदर एंड कहीं ना कहीं वो एनर्जी आप फिर बाद में उसे बॉडी के अंदर डाल पाएँगे उसे पीकर, राइट। इन सब चीजों के अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको आपको समझनी पड़ती है, जाननी पड़ती है। वो ये कि हनुमान जी की जो लोग भक्ति करते हैं, हनुमान जी का जो लोग संकल्प लेते हैं, जैसे कि आपने 11 दिन का संकल्प लिया है, कहीं ना कहीं कुछ रूल्स है जो उनको फॉलो करने पड़ते हैं, जैसे कि ब्रह्मचर्य का पालन इज़ इंपॉर्टेंट. इवन आपका माइंड प्योर होना चाहिए, आपकी बॉडी प्योर होनी चाहिए। सेकंड बात, आप नॉनवेज नहीं कंज्यूम करेंगे। Hanuman ji strictly against animal abuse, और तो आप नॉनवेज नहीं खाएँगे। You will not eat anything which is not right, तो आप वेजिटेरियन uh, रहेंगे, ठीक है। ऑब्वियसली जो लोग, जो क्लाइंट्स मेरे यूएस में हैं या कहीं और से वीडियो देख रहे हैं जिनके लिए पॉसिबल नहीं है वेजिटेरियन डाइट फॉलो करना, उन लोगों को पता है कि उनको क्या फॉलो करना है, क्योंकि मैंने उन्हें समझाया है कि सर्कमस्टांसेस मैटर करते हैं, राइट। जैसे कि अगर मैं आपको बात करूँ कि आप एक डेजर्ट यानी कि एक एक रेगिस्तान में फंस गए हो, आपके पास पानी नहीं है पीने को, आप बच जीने के लिए क्या पिएंगे, आप जानते हैं आप क्या पिएंगे, राइट। तो कुछ भी कर सकते हो यहाँ, है ना, डिपेंड करता है सर्कमस्टांसेस क्या है, है ना। अगर किसी ने किसी को कोई क्राइम भी किया है तो कोर्ट भी ये देखता है कि उसके पीछे का मोटिव क्या था, है ना। क्या मोटिव किसी को ठेस पहुंचाना था, दुश्मनी का बदला लेना था, या फिर कुछ और था, क्या प्रोटेक्टिव प्रोटेक्शन के लिए, डिफेंस के लिए किया गया है। तो बहुत सारी चीजें देखी जाती है। जरूरी नहीं है हम जो कर रहे हैं वो सही हो या जो हम गलत सोच रहे हैं क्या पता वो भी सही हो। तो हर चीजों के बारे में हमें सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है, जानना पड़ता है। अब हनुमान जी की एनर्जी की एक और खास बात है कि हनुमान जी की एनर्जी जहाँ पर भी होती है वहाँ से नेगेटिविटी बहुत दूर हो जाती है। एंड हनुमान जी की जाप करने से पहले अगर आप हाथ में अपने एक हाथ में कपूर रख लें और साथ में दो लौंग, इस हाथ में भी कपूर और दो लौंग रख लें और हाथ बंद करके अगर आप 11 बार हनुमान जी का पाठ करते हैं, सात बार भी करते हैं, और उसके बाद अगर आप जो हाथ में आपने रखा है उसको आप कटोरी में रख के जला देते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी बहुत प्योरीफाई हो जाती है। All those negative energy inside your body, है ना, वो सबके सब जल जाएगी। एनी नेगेटिविटी होगी आपकी बॉडी में, कोई भी तरीके की नेगेटिविटी है, if there is any negativity inside you, वो भी चली जाएगी, जल जाएगी। बहुत सारी चीजें हैं, हनुमान जी का बहुत बहुत सारी ऐसी एनर्जी होती है कि आप कभी कभार तो इतनी एक्स्ट्रा एनर्जी हनुमान जी की आप फील कर पाते हो कि आप झेल भी नहीं पाते हो। तो ऐसा होता है। तो हनुमान जी के भक्तों का नेचर कहीं ना कहीं भक्ति जैसा होता है, वो भी लोगों को भक्ति के लिए गाइड करते हैं। और हनुमान जी की एनर्जी बहुत स्ट्रांग होती है, उनका ऑरा बहुत प्योर होता है, दूर से ही देख के पता लगा सकते हैं कि ये हनुमान जी के भक्त हैं, क्योंकि उनके साथ बहुत सारे बंदर हमें दिखते हैं, वानर दिखते हैं चलते हुए, कंधे पे बैठे हुए दिख जाएँगे, सर पे बैठे हुए दिख जाएँगे, क्योंकि हनुमान जी बहुत प्रोटेक्टिव है अपने बच्चों को लेकर। तो हनुमान जी हमेशा हमेशा सुरक्षा करते हैं और हनुमान जी के भक्तों के घर पर हनुमान जी का झंडा जरूर लगा होना चाहिए, ताकि दूर से ही हनुमान जी को दिख जाए कि ये जो घर है ये कहीं ना कहीं उनके डिवोटी का, उनके ही एक भक्त का है। तो I hope कि हनुमान जी की पूजा करने से आप कहीं ना कहीं भक्ति के मार्ग पे जाएँगे, अपने इष्ट की प्राप्ति कर पाएँगे और हनुमान जी की एनर्जी कुंडलिनी शक्ति को भी बहुत स्ट्रांग करती है, क्योंकि हनुमान जी की एनर्जी जो होती है वो गर्म होती है। हनुमान जी के मंत्र या हनुमान चालीसा बहुत हीट एनर्जी देती है, बहुत गर्म एनर्जी देती है, और गर्म एनर्जी की वजह से कुंडलिनी का भी स्ट्रांग होना बहुत जायज सी बात है। आपकी बॉडी में एकदम से ना बॉडी को शॉक लगेंगे जब आप हनुमान चालीसा करोगे तो। एक बार शॉक, दो बार शॉक, तीन बार शॉक। अभी ऐसा ही हुआ, मेरे क्लाइंट है जिन पे मैं दृष्टि के लिए काम कर रहा था, उनकी दृष्टि एकदम ओपन होने वाली थी। आज्ञा चक्र पे कुंडली थी, बस लेयर क्लीन करनी थी। तो मैंने उनको सात दिन की एक छोटी सी हनुमान जी की प्रोसेस बताया था करने को, और मैंने उन्हें बोला कि आप सात दिन तक सात बार हनुमान चालीसा पढ़ें और एक बार राम स्तुति करें। जब उन्होंने किया तो सेवेंथ डे पर ही उनको चीजें दिखनी शुरू हो गई थी। You can see things Divya दृष्टि से, कहीं ना कहीं वो समझ पाए। तो अगर आप भी मेरे साथ meditation क्लासेस लेना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो मेरे दिए गए नंबर पे टेक्स्ट कर सकते हैं। अगर आप अपनी ऑरा स्कैनिंग भी करवाना चाहते हैं, जैसे कि एक 60 डेज का ग्रुप है जो शुरू होने वाला है बहुत ही जल्द, तो आप लोग उसकी भी बुकिंग करवा सकते हैं एंड उस ग्रुप में मेरे साथ भी जुड़ सकते हैं। वो ऑडियो गाइडेंस पे ग्रुप रहेगा एंड कैसा भी व्यक्ति उस ग्रुप में जुड़ सकता है। साथ ही में आप पर्सनल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, meditation के बारे में सीखना चाहते हैं, कुंडलिनी को जागृत करना चाहते हैं, ऑरा स्कैनिंग करवाना चाहते हैं, तो भी आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। तो जब मैंने उन्हें ये प्रॉपर एक हनुमान जी का एक प्रोसेस बताया सेवन डेज का, तो उसे बहुत सारी चीजें दिखनी शुरू हुई। सबसे पहले उसे दिखना शुरू हुआ आंखें, जैसे कि she she was a female, तो उसको आंखें दिखनी शुरू हुई। She can see कि उसे आंखें दिख रही है एंड आईज दिख रही है। और क्योंकि सबसे पहले जब दिव्य दृष्टि खुलती है तो कहीं ना कहीं आपको आंखें दिखना शुरू होती है। You can actually see जो वो एनर्जी है वो शेप लेती है, और क्योंकि वो एक दे, देवी की डिवोटी थी, माँ की डिवोटी थी, तो कहीं ना कहीं वो शायद उनकी आंखें देख पा रही थी, एनर्जी की चीजें महसूस कर पा रही थी। एंड she can see कि उसकी एनर्जी कैसी है, कुंडलिनी कहाँ तक जा रही है। तो धीरे धीरे करते करते, प्रैक्टिस करते करते ही आपके दिव्य दृष्टि और परफेक्ट होती रहती है, परफेक्ट होती रहती है, और एट द एंड एक बहुत प्योरिटी के साथ वो जागृत हो जाती है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो हनुमान जी की एनर्जी कुंडलिनी को स्ट्रॉन्ग करने में, आपके दिव्य दृष्टि के लेयर्स को मेल्ट करने में, क्योंकि ये गर्म एनर्जी होती है और गर्म एनर्जी हमेशा बहुत बहुत पावरफुल होती है, लेकिन एकदम से गर्म एनर्जी को भी ले लेना गलत हो सकता है आपकी बॉडी के साथ। तो आपको सीखना पड़ेगा, जानना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और कहीं ना कहीं चीजों को समझ के इन चीजों में आपको आना पड़ेगा। I hope मैं आपकी कहीं ना कहीं कुछ हेल्प कर पाया होऊंगा। इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिली होगी। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तो Jai mata di, thank you for watching this video.